तो साथियों, अगर आप canara bank account की KYC के लिए पहले भी आप अप्लाई कर चुके हो, पहले भी आप फॉर्म फिल कर चुके हो, पहले भी आप online अप्लाई कर चुके हो, लेकिन आपके जो अकाउंट की KYC है वो कंप्लीट नहीं हुई है, इसका क्या रीज़न है, क्या कारण है, आज हम उस पर भी बात करने वाले हैं और आपको कैसे दोबारा से अप्लाई करना है अपने अकाउंट की KYC के लिए। आज की वीडियो में हम उस पर भी प्रॉपर बात करने वाले हैं। लाइव आपको फॉर्म फिल करके दिखाने वाला हूँ, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे ये भी बताऊंगा, इसलिए बने रहना है आपको शुरू से लेकर एंड तक। बस अब मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि बैंक के रिगार्डिंग जितने भी अपडेट्स होते हैं, जितने भी इशूज़ होते हैं, मैं आपको अपने इस चैनल पर शेयर करता रहता हूँ। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं।
तो साथियों, अगर canara bank account में आपने KYC के लिए डॉक्यूमेंट को अपलोड किया हुआ था या फिर अपडेटेड किया हुआ था, सीधी सी बात है आपने online KYC कर रहे थे आप या ऑफलाइन तरीके से आपने कोई फॉर्म फिल करके अपने बैंक एम्प्लॉय को दिया हुआ था, लेकिन अभी तक आपके अकाउंट की KYC नहीं हुई है, तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे कंप्लेन कर सकते हो, कैसे बहुत आसान तरीके से आप दोबारा से रिक्वेस्ट कर सकते हो, कौन सा फॉर्म फिल करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं और आप अपने अकाउंट की KYC 100% कर पाओगे, मैं इसकी गारंटी देता हूँ। तो वीडियो शुरू से लेकर एंड तक आपको पूरी देखना है, तभी जाके आपको कंप्लीट प्रोसेस समझ में आएगा। वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली भी है, इसलिए मेरे आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट और है कि आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है। आप लोग चुपके से वीडियो देख लेते हो किंतु चैनल को सपोर्ट नहीं कर रहे हो, जबकि सपोर्ट करने का कोई पैसा नहीं लगता है। आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा होगा क्या, बेसिक इन्फॉर्मेशन। बेसिक इन्फॉर्मेशन में आपको आपका एड्रेस फिल कर देना है। फ्रॉम में, फ्रॉम में आपको अपना एड्रेस फिल करना है। टू द ब्रांच मैनेजर आपको यहाँ पे ब्रांच का नाम फिल करना है। थोड़ा नीचे आएंगे, माय अकाउंट नंबर, यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर फिल करना है जो कि आपकी पासबुक में दिया गया होगा। कस्टमर आईडी आपके पास है तो फिल करिए, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसको खाली छोड़ सकते हो। फ़ोन नंबर, मोबाइल नंबर, सीधी सी बात है आपको आपका मोबाइल नंबर दिया गया होगा, आपके खाते में लगा होगा, वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे लिखना है। ईमेल आईडी आपके पास अगर है तो फिल करिए, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। आप जो प्रेजेंट में इस्तेमाल कर रहे हो, आप स्मार्टफोन का इस्तेमाल करते हो तो आपके पास मेल आईडी होगी होगी, वही मेल आईडी आपको यहाँ पे लिख देनी है। अदरवाइज़ अगर आपके अकाउंट में पहले से ही कोई मेल आईडी लगी हुई है तो वो भी आप यहाँ पे लिख सकते हो, वो ज़्यादा सही रहेगी। यहाँ पे अब बात कर लेते हैं भाई, बेसिक इन्फॉर्मेशन तो आपकी फिल हो चुकी है। चलिए अब आते हैं अपनी प्रॉब्लम पर। प्रॉब्लम क्या है हमारी? प्रॉब्लम आपको KYC अपडेट नहीं हुई है, जबकि आप पहले यहाँ पे रिक्वेस्ट कर चुके हो, तो यहाँ पे KYC का ऑप्शन कहीं नहीं दिया गया है। चलिए दूसरे वाले पेज पर आते हैं। दूसरे वाले पेज पर आपको देखने के लिए मिल रहा होगा बारहवीं नंबर पर अकाउंट मॉडिफिकेशन। यहाँ पे आपको आपका अकाउंट नंबर फिर से लिख देना है। नेम, आपके अकाउंट का नाम क्या है, किस नाम से आपका खाता खुला होगा, वो अकाउंट नंबर का नाम यहाँ पे लिख देना है। यहाँ पे ये वाले सेक्शन पे आपको दिख रहा होगा document submitted for KYC compliance, KYC details not updated. मतलब आपने डॉक्यूमेंट यहाँ पे क्या किए हैं, सबमिट कर दिए हैं ऑलरेडी, लेकिन अभी तक आपकी केवाईसी कंप्लीट नहीं हुई है। तो देखिए, आपको परेशान नहीं होना, हो सकता है कभी-कभी बैंक थोड़ी सी लापरवाही कर देता है, आपके जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह होते हैं वो कहीं खो जाते हैं या नहीं मिल रहे होते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे सिंपली टिक लगाना है और यहाँ पे आपको क्या करना है, डेट लिखना है। डेट आपको उसी दिन की लिखना है जिस दिन आप ये फॉर्म अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। Signature of the customer, signature आपको वही करना है जो कि आपके खाते में लगे हुए हों। बहुत से भाई बंधु हमारे क्या करते हैं, जल्दबाजी में कुछ भी सिग्नेचर कर देते हैं और फिर कहते हैं सर मेरा फॉर्म रिजेक्ट हो गया। तो भाई आपका फॉर्म रिजेक्ट होगा ही होगा, अगर आपके सिग्नेचर आपके सिस्टम से मैच नहीं करेंगे, आपके खाते से मैच नहीं करेंगे, तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा आपको बिना बताए। हो सकता है ये भी एक कारण रहा हो आपकी केवाईसी कंप्लीट ना होने का, क्योंकि आपने सिग्नेचर किए होंगे और वो सिग्नेचर आपके मैच नहीं किए होंगे सिस्टम से। तो इसलिए आपको सिग्नेचर सही सही करने। अब आप कहोगे सर मैं सिग्नेचर के लिए थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ और मुझे नहीं पता कि मेरे सही सिग्नेचर कौन से हैं, तो आपको परेशान नहीं होना है। आपको आधार कार्ड लेकर अपने बैंक के एम्प्लॉय से मिलना हो, कहना सर मेरे सिग्नेचर वेरीफाई कर दीजिए, आपके सिग्नेचर वेरीफाई हो जाएंगे और फिर सही सही सिग्नेचर आपको यहाँ पर कर देने हैं। सीधी सी बात है। और सही सिग्नेचर करने के बाद अब बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट की। भाई डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगेंगे? डॉक्यूमेंट में देखिए आपको आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी ले लेनी है, एक पासबुक की फ़ोटोकॉपी ले लेनी है। अगर पैन कार्ड आपसे मांगा जाता है तो ले लीजिए, नहीं मांगा जाता है तो कोई दिक्कत नहीं। आधार कार्ड आपकी प्राइमरी आइडेंटिटी है, आधार कार्ड पर भी आपकी केवाईसी हो सकती है। तो इसलिए आपको आधार कार्ड बेसिक है, आधार कार्ड लेकर चलना है। अगर बहुत सी कंडीशन में ऐसा होता है कि भाई किसी के पास आधार कार्ड नहीं होता है, तब आपका पैन कार्ड हंड्रेड परसेंट लगेगा ही लगेगा, मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ। तो आधार कार्ड या पैन कार्ड दोनों चीज़ें आप लेकर जाइएगा अपनी सहूलियत के लिए, क्योंकि बार बार हो सकता है बैंक ने अगर डिमांड कर दी तो आप परेशान हो जाओगे। तो इसलिए आधार कार्ड और पैन कार्ड आप लेके जाइए। पहली बात तो आधार कार्ड से ही आपका काम हो जाएगा। तो आधार कार्ड, एक पासबुक की फ़ोटोकॉपी और पैन कार्ड की फ़ोटोकॉपी और आपका ये फॉर्म, चारों को अटैच करके आपको आपके बैंक एम्प्लॉय को दे देना और कहना कि सर मेरी केवाईसी को अपडेट कर दीजिए, आपकी केवाईसी अपडेट हो जाएगी। तो मैं ऐसा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.